श्री रामदास त्वाले मैं करता हूँ भारत के सविधान को वंदन नरेंद्र मोदी का मैं करता हूँ अभिनंदन नरेंद्र मोदी का करता हूँ मैं अभिनंदन क्योंकि लंडन में जाकर उन्होंने किया है बाबा साब को वंदन सर आपने मुझे बोलने का वक्त दिया है अब मैं क्या-क्या बोलू? सर आपने मुझे बोलने का वक्त दिया है, अब मैं क्या-क्या बोलू? साट साल के कॉंग्रेस के कार नामों का पोल खोलू? खोलू की मत खोलू? बोलू की मत बोलू? यूपिये सरकार ने ही की थी महंगी किया था महंगा, सबजी और आलू? लेकिन बिहार में कैंसे चुनकर आए नितिशा और लालू? लेकिन बिहार में कैंसे सत्ता में आगए नितिशा और लालू? ये दोनों में कौन है चाता चालू? देने खालू? ये दोनों, आप दिखते हैं सार?colorolare नितिखते हैं सार ने भूमर लम की मत इखते हैं सार अब बातो येवे ही ह। जी welche हike प्रलीमें इस दिलेट इस दिलेट फ्रॉम रिकॉट, बइटो, बइटो, आप देखते हैं अप देखते हैं, आप देखते हैं बिहार में सस्ता होता है क्या अलू, कि अलू इद पिल्चे है, मतलब हम सब हमारे मिंत रहे हैं। आलू is the parliamentary. Silence, please. जो सविधान देश को दिया डॉक्टर राजिंदर पसाज जी के अध्यक्यता में जो 200 271 लोगों की जो सविधान सबा थी उसमें डॉक्टर बाबा सव अंबेड़कर जी ने ड्राप्टिंग कमिटी के चेर्मन के नाते बहुत बड़ा काम किया और 26 नॉवंबर 1949 को जब सबांबेड़कर आप इस सविधान की सिल्पकार है कि सविधान बनाने में बाबा सबांबेड़कर जी ने किसी के खिलाप मतलब उसमें कोई मत्व्यक्त नहीं किया बाबा सबांबेड़कर जी जब पढ़ा ही करते थे तो स्कूल के भाहर बैटते थे अगर आज अगर को स्कूल में बैटने का मोगा नहीं मिलता था जब बाबासाब अंबेड़कर जी सयाजी महराज गायकवार जी ने स्कॉलर्शिप दी इसलिए उन्होंने बड़ोधा में नवकरी की लेकिन हर कदम कदम पर बाबा साब का अपमान होता रहा और बाबासाब अंबेड़कर ज मुझे कोई फाइदा नहीं है मुझे मुमेंड शुरू करनी चाहिए और उन्होंने बाबासाब अंबेड़कर जी ने मतलब वही सुर्थ हितकारेनी सभा की स्तापना की बाबा सब अंबेडगर मुमिन चलाते रहे बाबा सब अंबेडगर समता की भूमिका लोगों के सामने रखते रहे बाबा सब अंबेडगर ने चातिवात का विरूत किया बाबा सब अंबेडगर जे ने चातुरवर्न का वि गाओ की सुरक्षा करने के लिए चत्रीय दुकान चलाने के लिए वईश गाओ की सपाई करने के लिए शुद्र तो यह चार वर्ण थे, मगर यह वर्ण काम पर आधारी थे, यह वर्ण जनम पर आधारी थे नहीं थे, जो मूल मूल जी हिंदु धरम था, यह चातुर वर्ण शिश्टिम थे काम पर आधारी, लेकिन बाद में यह जनम पर आधारी थे कास्ट शिश्टिम चलती रही, और दे लेकिन अगर हिंदु धर्म इसी तरह हमारे उपर आन्याय करता रहेगा विशमता करते रहेगा तो मैं हिंदु धर्म में रहूंगा नहीं और बाबा सबंबेड़कर जी ने सब बहुत करूना का विशार बोरे भारत को दे दिया था और टाही आज अजार साल पहले चेरमन सर 1978 भारक बहुत महीथ तह Fin hm अब इसलिए तो मेरा कहने का मसलब इतना है कि बाबा साब अंबेडगर्जी की फिलोसोफी समता परादारी थी बाबा साब अंबेडगर्जी ने हमको पढ़ाई और सिकाया कि अपने भाशा से और अपने धर्म से अपने गाउ से अपने जीले से राजे से अपना देश सबसे बढ़ा है और भारत की एकता मुझबूत करने के लिए बाबा साब के सविधान पर चर्चा हो रही है बहुत अश्री बात है लेकिन मैं आपको इतना है बताना चाहता हूं कि कानून बनाने से अंटचप ली चाहेगी नहीं कानून है लेकिन आज भी गाउगाउं में अत्याचार हो रहा है ये कॉंग्रेस वाले सत्ता में आप भी सत्ता में आ गए है कॉंग्रेस लुकूष नहीं किया देखते यह क्या करते हैं उड्यूर नरेंद्र मुदी जी करेंगे नरेंद्र मैं इतना बताना चाहता हो कि देश के सविधान को कोई धोका नहीं है बार-बार इस पी चर्चा हो रही है नरेंद्र मुदी जी तोड रहेगी मेरा धर्मकरंद भारत का सभीदान है मेरा जिंडा इस देश का तिरंगाची जिंडा है लेकिन आप लोग उनके उपर किष्टाइस कर रहे हैं उनको दुसरा कोई काम रहा नहीं है आप बोलते कि बाई इनको इनोंने जल्दी जाना चाहिए लेकिन अरेजर और मैं जब आपके साथ भी था जब मैं आपके साथ भी था तब आप भी सत्ता में थी और इसलिए मैं इतना है बताना चाहता हूं चैर्मन सर यहां मतलब ही सब जो हाउस है इसमें इसी तरह का जो अभीवाद नहीं होना चाहिए भारत के लोग तंत्र में विरोधी पक्ष थैंक यू आ तो इसे नहीं मतलब कहने मतलब है कि सभीधान की चर्चाज एर्मन सर पूरे प्रेस्ट में हो रही है और इस सरकार ने इस सभीधान दिवश होई 26 नौंबर का ए बनाने का काम किया सभी लोगों को अपने अपने मत विक्त करने का मोका दिया है लेकिन सभीधान लेकिन चलाने वाली अपडिया होना चाहिए और सभीधान चलाने वाली अ पड़िया नहीं होगे तो इस सभीधान को एक दिन हमारे लोग में दूश prends तुम कितनी भी कोशिच करो लेकिन अभी तुमको 15-20 साल कोई सत्ता मिलने वाड़ी तनहीं है मतवी से लिए उसी से करो लोगों काव बना गरते है दो नालुजी को नितीश को और यह दून एक साथ आते नहीं थे तुम सत्ता में आते नहीं थे आप दूनोई कसाथ आए लेकिन प्लीज़्दी ने तरण घज़ए नुझे मंट्रे का बनाई का आपश्यों याप समप्त किजिए मतलब मेरे बाबा साहब का सवीधान ना होता तो मैं राज्य सवा में नहीं आता मैं यहां नहीं आता तो सवीधान पर आज में इसा बोलते था हूं मतलब इतना पबढ़िया है और आप दिशे चेर्मन है हमें यहां माईनौरिटी दलीद और जो बीची और हिंदू मुसल्मान इसी तरह का भी वाद नहीं करना है मुसल्मान भी अपने हैं हिंदू भी अपन हैं सब अपने हैं लेकिन और अपने नहीं है और जब तक वो अपने नहीं होते हैं तब इसलिए आप लोगों ने और हम लोगों ने जब यह भी यह लोगा पॉचिशन ने थे मैं आपके साथ था तो वील पास करने के लिए पूरा सवेते थे और कोई भी मतलब भील हो मतलब सब भील के लिए मतलब आपने चो अच्छाबीर होगा उसमें आपने सपोर्ट करना चाहिए उसमें कोई तो सुजावते देना चाहिए काली विरोधी भूमिका लेने से की काम नचीचलने वाला है इसलिए आप सब लोगोंने मतलब इस हाउस को अच्छा चलाना है सारत के सविधान के मुताबिक अंटच अफलीटी को खत्म करना है दरीत आत्याजार को खत्म करना है मैं मंदरी में जाता हूं तो पुजारी मुझे बोलते आप अंदर आएए उनको मालूम है कि अगर मुझे रोग देगे तो पुजारा को मैं बाहर निंकालगा जो यदिये मारी मेम को कुछ आनब बाता वा गया था उनको अंदर नहीं यह जानी तो टुम्हारी जात क्या है और मैं वह जाऊँ गा- तुमें ज़ां तुम्हारी उच्छा गा- तृजिया क्या साथ इसलिए क्या जो मतलब कराध असा करता हूं और आप लोगों ने भी मतलब हमको सब्सक्राइब करना चाहिए पांच साल तक मतलब कोई चिंता नहीं है अच्छा गाम करते रहेगे बागी के लोग बुबलते है आजुबा जुवाले लेकिन नरेदर मोदी उसका जवाबते देते हैं ज्यादा बोलते नहीं है ज्यादा बोलना फिक नहीं है और इतरे मतलब मुझे लगता है कि इस सभीधान बहुत मजबूत है और इस सभीधान का भारत खड़ा करने के लिए हम सब लोग कुछिस करेंगे जय भीम, जय भारत, जय सभीधान